श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। अगर आप 11 दिसंबर यानी शनिवार को नौमी तिथि के दिन अगर ये उपाय अगर आप आपके घर पर करते हैं तो इससे आपकी जो मनोकामनाएं हैं वो पूर्ण होगी। वो मनोकामनाएं आपकी किसी भी प्रकार की हों वो आपकी ज़रूर पूर्ण होगी, क्योंकि आजकल कई ज़्यादा परेशानियों का सामना आप और हम सभी कर रहे हैं। बहुत सी परेशानी है, जैसे कि पैसा हमारे घर आता है लेकिन टिकता नहीं है, सुख हमारे घर से कोसों दूर रहता है, लड़ाई झगड़े होते हैं, हमारे घर परिवार में बीमारियां बहुत ज़्यादा आ गई है। तो इन उपायों का निवारण आज हम पंडित प्रदीप जी मिश्रा द्वारा कथा में बताया गया ये उपाय है। आपको काली मिर्च लेनी है नो। जी हाँ दोस्तों, आप काली मिर्च अच्छी सी स्वस्थ आपको लेनी है, यानी कि कहीं से टूटी फूटी कटी फूटी ना हो तो नो काली मिर्च आप ले लीजिए। घी का एक लंबी बाती का आपको दीपक लेना है, गोल बाती का नहीं लेना है, लंबी बाती का आप घी का एक दीपक ले लीजिए। वहीं आपको एक लोटे में जल लेना है। एक लोटा जल आप अपने घर से स्वस्थ जल जो होता है वो आपको भरना है। स्वस्थ जल एक तांबे के लोटे में ही आपको भरना है। भरने के बाद इन चीज़ों, तीनों चीज़ों को रखने के बाद अपने घर के आसपास आपको यानी कि गोल राउंड आपको अपने घर पर घूम लेना है। घूमने के बाद आपको भगवान शंकर के मंदिर में जाना है। जी हाँ दोस्तों, यानी कि महादेव के मंदिर में आपको जाना है, यानी कि घर पर कर, घर पर आपको नौ बार, सॉरी, घर पर आपको परिक्रमा करने के बाद एक ही बार परिक्रमा करना है। भगवान शंकर के मंदिर में आ जाइए। एक धार से पहले आपको भगवान शंकर पर जल चढ़ाना है। जल चढ़ाने के बाद काली मिर्च आप नो अपने हाथ में रख लीजिए और एक एक दाना श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलकर जल चढ़ाते वक्त अपनी मनोकामनाएं मांग ले और एक एक दाना आप चढ़ चढ़ाकर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप कर लीजिए। करने के बाद दीपक जलाकर भगवान के पास रख लीजिए और माता पार्वती और भगवान शंकर का स्मरण करते हुए अपनी जो भी इच्छा है, जो भी मनोकामना है वो पूर्ण होगी। ओम नमः शिवाय, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों।